वेलकम बच्चों स्वागत है आपका ब्रजिश लतमेहम के चैनल में आज हम करेंगे क्लास टैंथ हिस्ट्री वन मार्क्स कोश्चन पार्ट टू इसका फर्स्ट पार्ट मैं आपको करवा चुकी हूँ उसके अंदर आपको मैंने वन मार्क्स कोश्चन करा आए हैं आप चाहें तो दिस्क्रिशन में जाकर उसका लिंक चेक करके उनने देख सकते हैं अब मैं आपको इसके दूसरा पार्ट करवा रही हूँ जिसमें मैंने सारी इंपॉर्टेंट बुक्स और उनके राइटर के नाम बताए हैं तो आएए स्टार्ट करते हैं 1821 में राचा राम मोहन राय ने समवाद कौमुदी नामक समाचर पत्र प्रकाशित किया था 1822 में जामे जहानामा और शम्सुल अखबार ये दो अखबार प्रकाशित किये गए थे 1867 में देववन सेमिनरी इन्होंने फत्वे चारी किये थे बेटा जिसके अंदर इस्लामी कानून के बारे में डिस्क्रिप्शन दिये गए है 1810 में राम चरित मानस तुलसिदास जी का पहला सस्करण जो कलकता से प्रकाशित किया गया था 1876 में राश्चुद्री देवी ने आमार जीवन नामक एक आत्मकता लिखी थी जिसमें उन्होंने अपने जीवन के बारे में अपने जीवन के अंदर होने वाली सारी घटनाओं का डिस्क्रिप्शन दिया है राम चट्डा ने स्त्री धर्म विचार नामक एक पुस्तक लिखी है जिसमें उन्होंने स्त्रियों द्वारा किये जाने वाले कार्यों का वंडन किया है कि स्त्रियों को अपना परिवार कैसे चलाना चाहिए जोतिपा फुले ने गुलामगिरी नामक पुस्तक लिखी है काशी बाबा ने छोटे और बड़े सवाल नामक पुस्तक लिखी है और बाल विंगादर तिलक ने केसरी नामक समाचार पत्र प्रकाशित किया है ये सारे बुक्स और उनके राइटर्स के नाम है कुछ समाचार पत्रों के नाम है, यह सारे बहुत important है, इसके अंदर से matching और बाकि सारे questions पूछे जाते हैं तो इस तरह की और वीडियो देखने के लिए बेटा, आप मेरी वीडियो को like करें, चैनल को subscribe करें और आपको अगली वीडियो में मिलती हूँ नए chapter के संग और उसके नए important questions के संग, तब तक के लिए goodbye, thank you